Good evening everyone. Nifty ने अच्छी खासी करेक्शन आज बाज़ार में दिखाई, 300 पॉइंट के करीबन बाज़ार नीचे गया और उसके बाद करीबन 210 पॉइंट निफ्टी जो है गिर के क्लोजिंग दिखाया। ओवरऑल मार्केट में काफ़ी अच्छा बेरिश ट्रेंड देखने को मिला। पिछले एक हफ्ते से क्यूज़ भी कुछ देखने को मिल रहे थे, जहां से एनालिसिस हो पा रहा था कि मार्केट जो है आने वाले टाइम में कुछ करेक्शन दे सकता है या फिर मार्केट ज़्यादा बुलिश ट्रेंड में नहीं है। यही चीज़ हम लोग डिस्कस कर रहे थे कल के वीडियो में भी, जो मैंने आपके साथ कल का वीडियो शेयर किया था उसमें मैंने आपको क्लियरली इंडिकेट किया था कि मार्केट अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है तो उन्नीस पाँच सौ के लेवल, उन्नीस साढ़े पाँच सौ के लेवल देखने को मिल सकते हैं। ऐसा ही कुछ आज देखने को मिला, लेकिन खैर इतनी बड़ी करेक्शन की उम्मीद मुझे भी पर्सनली नहीं थी, I swear. So point is कि मार्केट में अभी जिस तरीके का आज डाउन ट्रेंड मार्केट ने दिखाया, जिस तरीके की मार्केट में क्लोजिंग देखने को मिली, तो फर्दर मार्केट में किस तरह का आउटलुक बनता है, किस तरह के डेटाज एनालिसिस हम लोग आज आ, आपके साथ मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। Let's discuss upon that कि कहाँ पे आ, हमें क्या चीज़ कंसीडर करके आगे की तैयारी करनी चाहिए। लेकिन एक चीज़ कहूँगा, जिस तरीके का ये वन साइड मार्केट देखने को मिला, तो वन साइड मार्केट जब भी एक इस तरह का स्विंग देखने को मिलता है, चाहे वो स्विंग अप साइड में हो चाहे वो स्विंग डाउन साइड में हो, बट ये पैसा कमाने की एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी होती है, जिसे I would suggest कि इसके लिए एक बढ़िया तैयारी होनी ज़रूरी है कि आपको पता होना चाहिए कि ट्रेंड क्लियरली इंडिकेटिंग क्या कर रहा है, right. And you can earn इस तरीके के लेवल्स में, इस तरीके के स्विंग्स में अच्छा खासा पैसा हम लोग कमा सकते हैं ट्रेडिंग से, राइट। और उसमें ज़्यादा रिस्क भी नहीं होता है, because market जो है वो वन साइड एक तरफ परफॉर्म कर रहा था। तो मैं डेफिनेटली आपके साथ डिस्कस करूंगा कि किस तरीके से आप ऐसे मार्केट ट्रेंड में स्ट्रैटेजी बना के आप काम कर सकते हैं। अगर आपको उसके ऊपर वीडियो चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर टैग कीजिए, ताकि आ, मैं फिर उसके ऊपर एक तैयारी करके आपको एक वीडियो शेयर करके दूं और आप तक पहुंचाऊं। तो चलिए बात करते हैं आज के डेटास के बारे में। सबसे पहले आप जो सामने चार्ट देख पा रहे हैं वो डे का चार्ट है। अगर आप देखेंगे तो आज की कैंडल काफ़ी अच्छी खासी कैंडल बनी है। हालांकि डे लो से अगर मैं बात करूं तो मार्केट ने अच्छी खासी रिकवरी दे के भी मार्केट क्लोजिंग दिया है। उन्नीस चार सौ पच्चीस से उन्नीस पाँच सौ छब्बीस का निफ्टी स्पॉट क्लोज होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ऑब्वियसली हंड्रेड पॉइंट के आसपास की रिकवरी हुई है मार्केट में। देर आर फ्यू चांसेस कि मार्केट में कल गैप अप ओपनिंग हो सकती है, because market मुझे लग रहा है कि यहाँ से थोड़ा सा और गैप कवर अप करेगा। जिस तरीके से मार्केट ने उन्नीस चार सौ पच्चीस से गैप गैप को कवर अप आज ही थर्टी परसेंट तो आज ही कवर अप कर दिया मार्केट ने, बहुत बड़ी बात है। सो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो बारह जुलाई का मार्केट ने लो टेस्ट किया है। अगर आप यहाँ पे देखें दिस वन, तो 12 जुलाई को हमें ये लेवल्स देखने को मिले थे। तो करीबन 18 दिन बाद यानी कि after four weeks around market ने जो है ये लेवल्स दिखाया है। तो मार्केट अगर मैं आपको दिखाऊं, अगर हम वीकली एक बार मार्केट को देखें तो आपको क्लियरली इंडिकेट हो जाएगा। ये देखिए यहाँ से, तो वन वीक का अगर आप कैंडल देखेंगे तो कित ज़बरदस्त बियरिश ये market, it is looking moreover bearish, right. So depend करता है कि कल का मार्केट किस तरीके से खुलता है, फिर उसके बाद लेवल्स निकल करके आएंगे, Next levels क्या हो सकते हैं। तो अभी जैसा कि दो ट्रेडिंग सेशन इस हफ्ते में पेंडिंग ड्यू हैं, तो ओवरऑल पिक्चर जो है अभी अगर मार्केट कल ऊपर खुलता है तो let's see कि मार्केट उन्नीस चार सौ फिर उन्नीस छः सौ के बीच में आसपास रेंज बनाता हुआ नज़र आएगा। अदरवाइज़ अगर मार्केट कल भी गैप डाउन ओपनिंग करता है तो उस सिचुएशन में किस तरह के लेवल देखने को मिल सकते हैं, तो वो एक बार डिस्कस करते हैं। एक बात और कहना चाहूँगा यहाँ से Next पेज की तरफ जाते हुए कि अगर आप यहाँ पे ट्वेंटी डेज़ का मूविंग एवरेज यहाँ पे अगर आप पेस्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे just wait please, I will show you, मैं आपको क्या कहना चाहता हूँ, आप ज़रा उसको आ, यहाँ पे मैंने ट्वेंटी डेज़ का मूविंग एवरेज अप्लाई कर दिया है, राइट। अगर आप देखेंगे, ओके ओके राइट, सो यहाँ पे मैंने ट्वेंटी डेज़ का मूविंग पेस्ट किया है। मैंने ये इसलिए पेस्ट किया है because मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ कि जब जब मार्केट ने इसको डाउन साइड पे क्लोजिंग दिया तो उसके बाद मार्केट वापस से ऊपर की तरफ हमें मूव होता हुआ दिखाई दिया। लेकिन अगर आप क्लियरली देखेंगे कोई भी कैंडल का जो है रेड कैंडल को अगर आप आ, यहाँ पे देखें तो सतारह मई को ये कैंडल के नीचे ही बाजार बाजार जो है इस रेखा के नीचे ट्वेंटी डेज़ की जो मूविंग एवरेज है सतारह मई के बाद अगर हम देखें एक्चुअल में तो तेईस जून को उसके बाद ये बाज़ार इसके नीचे बंद होता हुआ दिखाई दिया था। और then उसके बाद जो है आप करीबन तेईस जून के बाद अगर आप देखें तो एक सवा महीने के बाद करीबन हम ये देख रहे हैं कि पाँच हफ्तों के बाद ये मार्केट अब जाके क्लोज हो रहा है इस ट्वेंटी डेज़ की मूविंग एवरेज के नीचे। It is clearly clearly indicating that कि मार्केट अगर कल डाउन ट्रेंड में खुलता है यहाँ से तो मार्केट फिर अगेन जो है इसी ट्रेंड को कंटिन्यू रखेगा। तो चलिए बात करते हैं डेटास के बारे में। FII के डेटा के बारे में अगर हम बात करें तो मार्केट में आज नेट अट्ठारह सौ सत्तर करोड़ की सेलिंग स्टॉक यानी कि कैश सेगमेंट में देखने को मिली FII की तरफ से। सो, यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा कैश आउटफ्लो हुआ है। सो, डिपेंड करता है कि आ, नेक्स्ट जो लेवल्स मोरेवर देखने को मिल सकते हैं कि वो डाउन साइड पे ही देखने को मिल सकते हैं। चांसेस मोरेवर की मार्केट जो है वो डाउन साइड पे ही रहने वाला है। अगर अब मैं बात करूं, जस्ट वेट प्लीज, यस, तो मार्केट को सपोर्ट करने वाले जो स्टॉक्स, फ्यू स्टॉक्स, नेस्ले उसमें जो है काफ़ी अच्छा सपोर्ट किया। नेस्ले आज थोड़ा सा पॉजिटिव ट्रेंड में रहा। उसके अलावा Hindustan Lever, Divi's Lab, Asian Paints, Tech Mahindra, इन्होंने ठीक ठाक परफॉर्म किया आज। और डाउन साइड पे अगर मैं बात करूँ तो लगभग सभी सेक्टर्स के सभी स्टॉक्स की मोर मोस्टली जो है आज डाउन साइड पे दिखाई दिए, पिटाई होती हुई दिखाई दी। आ, बहुत सारे स्टॉक्स की काफ़ी ब्लू चिप्स स्टॉक्स जो हैं काफ़ी अच्छे धराशायी हुए मार्केट में। सो ओवरऑल तो इसी वजह से इंडेक्स में काफ़ी ज़्यादा सेलिंग प्रेशर रहा, बहुत बड़ा सेलिंग जोन देखने को मिला। अगर आप चार्ट पे भी देखेंगे तो ये it is clearly indicating that कि मार्केट जो है वो अभी उस जोन से बाहर शायद ही अभी देखने को मिले, एटलीस्ट इस हफ्ते अगर हम बात करें तो। अगर आप देखेंगे आज का ये कैंडल तो काफ़ी बड़ा यहाँ पे सेलिंग जोन देखने को मिला, ये सेलिंग जोन। तो मार्क हालांकि इसको एक ही बार मार्केट ने अभी रीटेस्ट किया है, तो अगेन अगर मार्केट इसको रीटेस्ट करता है कल के सेशन में तो हो सकता है उसके बाद जो है एक छोटा सा ब्रेकअप और देखने को मिले, तो मार्केट फिर थोड़ा रिकवरी मोड में आ सकता है। Otherwise overall the picture is down, right. Now बात करते हैं किस तरह के लेवल एक्सपेक्टेड है, बिकॉज अभी दो अगस्त का डाटा वेबसाइट पे अपलोड नहीं हुआ है एनएसई की वेबसाइट पे, तो वॉल्यूम्स और ओपन इंटरेस्ट आपके साथ शेयर नहीं कर पाऊंगा। लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा कि जैसे ही ये, ये डाटा अपडेट होगा तो मैं डेफिनेटली वो फाइल अपने इस वीडियो के लिंक में आपको शेयर कर दूंगा। बिकॉज अगर और इंश्योर करता हूँ कि डेफिनेटली जिस तरीके से मार्केट में आज करेक्शन देखने को मिला है ज़बरदस्त, तो वॉल्यूम्स अच्छे खासे हुए होंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है, और ओपन इंटरेस्ट भी अच्छा खासा ऐड हुआ होगा। Let me check once from money control dot com से एक बार चेक करता हूँ कि शायद वहाँ पे कुछ डाटा अवेलेबल हो जहाँ से हमें हेल्प मिल सके। Let me see here only open interest, no, एंड वॉल्यूम्स माइट भी यहाँ पे होने चाहिए क्योंकि वॉल्यूम्स यहाँ पे दिख जाते हैं। हम्म, या वॉल्यूम यहाँ पे नहीं है, राइट, वॉल्यूम्स यहाँ पे नहीं है। सो ओवरऑल अगर वॉल्यूम एक बार पता लग जाते हैं तो वॉल्यूम से काफ़ी अच्छी हेल्प हो जाती है। सो ओके, बाकी अगर आप इंडेक्सेस देखेंगे तो मिड कैप डेढ़ परसेंट के लगभग, निफ्टी बैंक डेढ़ परसेंट के लगभग, निफ्टी फिफ्टी वन परसेंट के लगभग, निफ्टी नेक्स्ट डेढ़ परसेंट के लगभग, निफ्टी हंड्रेड वन परसेंट और निफ्टी टू हंड्रेड भी वन परसेंट से के आसपास closing. So overall trend is bearish, इसमें कोई डाउट नहीं है। डाटास भी फेवर में नहीं है मार्केट के, तो अभी जो इस हफ्ते का मार्केट का आउटलुक लग रहा है वो ओवरऑल डाउन साइड भी लग रहा है। तो अब बात करते हैं लेवल्स की, किस तरह के लेवल्स हमें कल देखने को मिल सकते हैं। चलिए उस पर बात करते हैं। Just wait please. सो आज का जो मार्केट रहा हम यहाँ से देख लेते हैं एक बार। डाउन साइड पे रहा है उन्नीस चार सौ चौबीस, क्लोजिंग आया उन्नीस पाँच सौ चौबीस, उन्नीस <clears throat> साढ़े छः सौ के आसपास मार्केट ने ओपनिंग दिया। यहाँ पे उन्नीस छः सौ चौहत्तर का हाई दिखाया था। और अगर हम बात करें उन्नीस सात सौ की कल की, यस्टरडे लो था और उन्नीस सात सौ तैंतीस की क्लोजिंग थी, तो उन्नीस सात सौ तैंतीस से करीबन तभी मार्केट हमें थ्री हंड्रेड पॉइंट्स के आसपास जो है गिरावट दिखाई दी। तो चलिए बात करते हैं किस तरीके के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल बात करूंगा overall look outlook, overall outlook bearish, right, follow sell on rise for a short term period, not for long term period. ये ध्यान रखने, ध्यान रखिएगा प्लीज़, क्योंकि मार्केट में ट्रेंड चेंज होते हुए पता नहीं लगता है, राइट। और सेल ऑन राइज या बाय ऑन डिप की स्ट्रैटेजी तभी यूज़ कीजिए जब मार्केट फ्लैट खुल रहा हो, प्लीज़ इस चीज़ का खास ध्यान रखिए। अगर मार्केट गैप डाउन ओपनिंग होता है then it may test higher side. आज 524 बंद हुआ है निफ्टी स्पॉट, तो उन्नीस छः सौ maximum side and down side उन्नीस साढ़े चार सौ। If market open gap up then again इसी तरीके के लेवल देखने को मिल सकते हैं। और अगर मार्केट गैप डाउन ओपनिंग होता है तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ बिकॉज उन्नीस पाँच सौ चौबीस क्लोजिंग हुआ, अगर उन्नीस पाँच सौ मार्केट ओपन होता है देन हायर लेवल पे उन्नीस पाँच सौ पचास से ऊपर ज़्यादा मार्केट लग नहीं रहा है यहाँ पे, एंड उन्नीस चार सौ बीस राइट डाउन साइड पे, एंड uh, ये ठीक है। और if market open flat then it may test higher side उन्नीस पाँच सौ चालीस पाँच सौ पचास एंड डाउन साइड उन्नीस चार सौ तीस। So overall outlook is bearish, इसी यही लेवल एक्सपेक्टेड है। तो मोटा मोटी अगर मैं बात करूं तो 410, 420 से लेकर के 560, 550 तक के लेवल, 19 550 तक के लेवल अभी देखने को मिल सकते हैं। ओवरऑल अभी इससे कोई ज़्यादा बड़ा स्विंग या बड़ा बहुत बड़ा मोमेंटम देखने को नहीं, चांसेस बहुत कम है बिकॉज द थिंग इज़ कि मार्केट ने जाते जाते जो 100 पॉइंट का रिकवरी दिया तो वहाँ से ये भी थोड़ा सा आउटलुक आउटलुक निकल के आ रहा है बेसिकली कि मार्केट अभी जो है कल की डेट में बहुत बड़ा स्विंग नहीं देने वाली है, चांसेस कम है। लेट्स सी कि किस तरीके का मार्केट ओपनिंग होता है। देखिए अगर तो 70-80 पॉइंट मार्केट डाउन खुल गया तो बात ही अलग है, फिर से वही ट्रेंड स्टार्ट हो सकता है। और अगर मार्केट 70-80 पॉइंट ऊपर साइड पे खुल गया, गैप अप ओपनिंग इतना ज़्यादा अच्छा हुआ, तो डिपेंड करता सिनेरियो हो सकता है माइट भी चेंज हो जाए। और आप हमेशा एक चीज़ को ध्यान रखिए, मार्केट का गैप डाउन खुलना और मार्केट का गैप अप खुलना ही सिनेरियो को एकदम कंप्लीटली चेंज कर देता है। तो आप अपना साइकोलॉजी भी उसी तरीके से प्लीज़ उसको चेंज कीजिए, right. Don't wait for the decided levels कि हाँ हमने ये डिसाइड किया था, अगर ऐसा होगा तो वैसा ही करेंगे, तो राइट। तो अपनी साइकोलॉजी को चेंज करके time to time actively proactively trade कीजिए। Thank you so much, keep learning, keep watching my videos और कमेंट बॉक्स में टैग जरूर करिए। Thank you.